प्रताब कड़ी इमरान प्रताब कड़ी प्रताब कड़ से अपना सफर शुरू करने के बाद दुनिया भर में महबत करने वालों के दिलों में अपनी जगा बनाए और लोगों के जजबात और हिसासाथ को अपनी अशार अपने कताद अपनी नजमों का हिस्सा बना कर उनकी खिद्मत में पेश कर दे ये उस नौजवान की अपनी शिनाखत और पहचान है आईए आपका महबूब शायर आपका चहेता शायर आपके दिलों की धड़कन इमरान परताबगड़ी आपके हवाले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ मेरी आवाज के साथ अपनी तालियों की गून शामिल करें और आवाज दें जनाब इमरान परताबगड़ी को मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि तश्रीफ लाएं और अपने कलाम से नवाज दें ठीक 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 मैं कर लूँगा अस्लाम अलेकुम मुझे याद है जीतेन भाई आज से तकरीबन 10-12 साल पहले छोटा सा हुआ करता था मैं मेरे शेहर में मुशायरा होता था बहुत बड़ा मेरे अब्बू मेरी उंगली पकड़ के मुझे ले जाते थे और कहते थे कि चलो तुम्हें डॉक्टर रहत इंदोरी साहब को सुनवा लाँ ये मेरी खुश नसीबी है कि आज उनके साथ बैट करके पढ़ने का मौका मिलता है और आज आप सब के सामने मैं अल्ला से दुआ करता हूँ कि आने वाले 15-20 साल बाद मैं भी अपने बच्चे की उंगली पकड़के कहूं कि चलो तुम्हें डॉक्टर रहत इंदोरी को सन्वा लाता हूँ अल्ला करे हम बच्चों के हिस्से की भी उम्र उन्हें लग जाए बहुत कमाल का उन्होंने पढ़ा और आप सबने बड़ी मुहब्बतों से सुना मैं आज जिस काम के लिए बठाया गया था आपको रोक के रखने के लिए वो काम हो चुका है मैं कोशिश करूँगा कि 10-15-20 मिनिट मैं भी आपसे रूबरू रह सको चार मिस्रों से अपनी शुरुआत करता हूँ बहुत कुछ मेरे जैसा मेरी नजमों का चर्बा मेरी धुने आप सब कुछ सुन चुके है मैं सोच रहा था कि काम पूरा हो चुका है लेकिन फिर भी कोशिश करता हूँ नदीम भाई कि कुछ अच्छा नदीम साब गुजर गये चलिए था शेहनशाह को गुरूर बहुत इधर से लेकर के उधर तक वहां तक कोशिश करता हूँ आप सबको वहां तक पहुँचाने की जिसके लिए यह तो बहुत बदनाम हूँ या बहुत मशूर हूँ कोशिश करता हूँ थोड़ा साथ देंगे तो इंशाला आखरी लम्हा है मुशायरे का शायद थोड़ा सा जिन्दगी और थोड़ा सा जोश पैदा कर सकूँ आप में था शेहनशाह को गुरूर बहुत रब ने उसका गुरूर तोड़ दिया चाती थी छपनिंच की उसकी कमजोर ना पने आप पीछे तक अगला मिस्रा सच्चा लगे तो एक खात को कसम था शेहनशाह को गुरूर बहुत रब ने उसका गुरूर तोड़ दिया चाती थी छपनिंच की उसकी उसको भी लालू ने सिकोड दिया उसको भी लालू ने सिकोड दिया रब ने उसका गुरूर तोड़ दिया बहुत शुक्रिया तभी चाय आई थी और राहत साहब ने बहुत मौके का एक जुमला कह दिया कि चाय वालों पर कुछ न बोला जाए कब कौन कहां बहुत जाए कोई भरोसा नहीं चाय का जिक्र हुआ तो मुझे चार मिस्रे याद आगे साहब यहां बहुत सारे उत्तर भारती बैठे वे हैं उत्तर प्रदेश बिहार और उसके इर्दगिर्द के लोग बैठे हैं आप सारे लोगों को बिहार जीतने की मुबारक बात देता हूं मुबारक बात इसलिए भी देता हूं साब कि अगर आप बिहार न जीते होते तो वो जो दिवाली थी वो पठाखों से नहीं आपकी जोपडियों से मंती ये भी सच बात है आपको इस बात को समझना पड़ेगा मैं चार मिस्रे पढ़ता हूँ कि दूध ने चाय को हरा डाला पहुंचिये गजा मैं पहुंचाना चाहरा हूँ मैं ये जानता हूँ कि आप ठक चुके हैं आपसे पूरी रात दादवसूल की गई है जबरदस्ती तालियां बजवाई गई है और कुछ-कुछ तो डरा धमका करके बजवाई है जितेन साब ने माइक लेकर बैट गए और हर शायर पे जहां आपका कुसूर नहीं था वहाँ भी आपसे दादवसूल करवाई मैं तो सोच रहा था कि मैं माइक पाऊंगा तो जितेन भाई से कहूंगा कि जितेन भाई मुशारा सजाने की मुशारे को बहतर बनाने की जिम्मेदारी सिर्फ सामाईन की नहीं है शायर की भी होती है दोनों से बामला बराबर बराबर चलता है लेकिन आपकी मुहबत में लोगों ने वहाँ भी ताली बजाई जहां नहीं भी बजा सकते थे बैचारे तो मैं चाराओं की वो जो जोश थोड़ा खत्म सा हो गया है वो मेरे हिस्से के लिए बचा हो तो मेरा साथ दीजेगा के दूध ने चाय को हरा डाला सच ने अन्याय को हरा डाला कर दिया ये बिहार ने साबित अब यहां से वहां तक एक खात हवा में उठेगा अब तक की सबसे बड़ी दाद मांगता हूँ के कर दिया ये बिहार ने साबित भैस ने गाय को हरा डाला भैस ने गाय को हरा डाला सच ने अन्याय को हरा डाला अब बहुत शुक्रिया बहुत महब्बतें लगें हाथ बहुत मुबारक बात देता हूं बहुत मुबारक बात देता हूं शमीम भाई को शमीम भाई मेरे बहुत पैरे दोस्त हैं मुझे वो दिन भी याद है नहीं आप इस्क्रीन पर क्यों देख रहे हैं मैं लाइब ज्यादा खुबसूरत लगता हूं इस्क्रीन पर क्यों देख रहे हो सीधे सीधे देखो ना आप तो बहतर है कि स्क्रीन का शोर मचाना बंद करिये मैं इंशालला अगर माई खराब भी रहा तब भी आप तक आवाज पहुंचाओंगा इंशालला यह वादा है आपसे मेरा शमीम भाई को बहुत मुबारक बाद शमीम भाई मेरे बहुत अच्छे दोस्त है मुझे याद है किसी एक मुश मुशारे में 18 माई को फिर वो मुशारा है बहुत अजिमुशान मुशारा किया और जितेन भाई वी उसमें गयवे थे तो उनको बहुत मुबारक बाद साथ में शानु भाई को बहुत मुबारक बाद यह नियू के पत्थर है इस मुशारे के लिए इनको बहुत मुबारक बाद देता हूँ और जितेन भाई को तो मुबारक बाद है ही मेरे सारे दोस्त जो बैठे हैं एक खुबसूरत इजाफा हुआ है साब सुफियान खालू को देख रहा हूँ मैं शारिक को देख रहा हूँ अलमदुलिल्ला इन बच्चों ने दाड़ी रख ली है नमाजी हो ग अगात मुबारक बात देता हूँ फिर से बढ़ता हूँ कि सचने अन्यायए को हरा डाला- अँच चप्पनिंच जितेन भाई वो चप्पन कांकडा था अब जाके पूरा हुआ तिरपन भिहार में तीन दिल्ली में अब जाके छपन पूरा हुआ है तीन. ने अन्याय को हरा डाला कर दिया ये बिहार ने साबित भैस ने गाय को हरा डाला भैस ने गाय को हरा डाला चार मिस्रवर पड़ता हूं हमारे देश में एक बाबा है दुनिया की हर मर्ज का इलाज है बंदे के पास फैक्टरी खोल रखी है दुनिया के हर बीमारी का इलाज करने वाला वो तथाकतित बाबा आज तक अपनी फड़कती हुई आँखों का इलाज नहीं कर सका साब वो जुआ रहती है योग दिवस मनवाया उस शक्स ने योग दिवस मनाये गया साभ देश का प्रधानमंतरी राजपत पर लेट गया चीन की चटाईयों पर वो योग इसलिए मनवाया गया जितेन भाई क्योंकि चीन की चटाईयां विकवानी थी मैं सीधे-सीधे बहुत सलीक ऐसे बड़ी जिम्मदारी से यह बात कह रहा हूँ कि सिर्फ चीन की चटाईयों को बिकवाने के लिए योग करवाया गया योग दिवस मनाया गया और वो बाबा पिछले दिनों उसने का कि शारुक खान ने इंटॉलरेंस पे बयान दिया है तो शारुक खान को पदमश्री मिलने के बाद जितना भी दौलत कमाई है सब का सब वापस करें तो मुझे लगा कि मैं बाबा से कहूँ कि काने बाबा शारुक खान पैसा वापस करे ना करे तुम जो रामलीला मैदान से सलवार सूट पहन के भागे थे वो तो कम से कम उस औरत को वापस कर दो जिसका पहन के भागे थे अब तक नहीं वापस किया बंदे ने दूसरों से पैसे वापस करवा रहा है तब मैं चार मिस्रे पढ़ता हूँ कि चढ़ते सूरज को नमसकार न करे सब इमान वाले लोग बैठे हैं मेरे मिस्रे सच्चे हो तो अब आपके इमान को पोकारता हूँ कि चढ़ते सूरज को नमसकार न कर उसकी तस्वीह पढ़के देख कभी उसकी तस्वीह पढ़के देख कभी योग का नाम भूल जाएगा अब लगे के इमान बोल रहा है तो एक खात को कसम है फिर से के योग का नाम भूल जाएगा बस तरावी ही पढ़के देख कभी बस तरावी ही पढ़के देख कभी बहुत शुक्रिया बहुत महब्बत हैं आप बिल्कुल मूड में आ चुके हैं और महब्बतों का मुसलसल सुबूत दे रहे हैं पूरी रात बस थोड़ा सा मेरे वक्त भी बार बार देते रहिएगा वह पिछले सर इसके पेज नंबर 113 को आप खोल कर देखें जो आर्टिकल है उसके हिसाब से मेरे मौकिल का कोई गुना नहीं बनता है उसे बाइज़द बरी किया जाना चाहिए जससाब ने कहा किताब पेश की जाए किताब पेश की गई जब उन्होंने पेज नंबर 113 खोला तो उसमें 1000-1000 के 20 नोट रखे वे थे जससाब मुस्कराए उन्होंने वकील साब से कहा कि वकील साब आपका सुबूत बहुत अच्छा है मैं चाहता हूँ कि इस तरह के 10 सुबूत और पेश किये जाए तब जाकर के मामला बरी होगा तो मैं चाहरा हूँ कि आप भी जो सुबूत दे रहें थोड़ा सा और सुबूत पेश किये जाए तो इंशाला मैं थोड़ी देर और आपको सुना सकूंगा बहुत अच्छा सु श्याब की मां के पैर छूटा है अच्छा लगता है इंदोस्तानी तहजीब दिखाई उन्होंने वो अमेरिका आजाते हैं तो फेस्बूख के ओफिस में जाकर के मां को याद करके रोते हैं अच्छा लगता है कि वो मां को याद भी करते हैं लेकिन नरेंद्र मोदी साहब माएं और भी हैं इस देश में मैं चार मिस्रे पढ़ता हूं अगर सचे लगें तो मेरा साथ कि फजा में उड़ रहे जहरीले जुगनूं क्यों नहीं दिखते किसी भी हाद से कैसारे पहलूं क्यों नहीं दिखते किसी भी हाद से कैसारे पहलूं क्यों नहीं दिखते जो मां को याद कर परदेश में आंसू बहाता है मेरा सवाल जायज हो तो मेरा साथ देना मेरी हिम्मत के लिए जो मां को याद कर परदेश में आंसू बहाता है उसे अखलाक की अम्मी के आंसू क्यों नहीं दिखते के वतन की बात करता है लहू की बात करता है कफन की बात करता है वो कारोबारियों के साथ धन की बात करता है वो कारोबारियों के साथ धन की बात करता है हमारे मुल्क ने कैसा नमूना चुन लिया यारो अगर सच लगे मिस्रा तो मेरी हिम्मत के लिए मेरे साथ देना जो कहते हैं इस आधी में पर ना तोला जाएगा जो इस बात पर खुश हैं हमसे लब ना खोला जाएगा उनसे कहो हम तूफानों से डरने वाले लोग नहीं कातिल को मरते दम तक कातिल ही बोला जाएगा मेरे मिस्रे सच्चे लगें तो मेरा साथ देना मैं कहीं नाम नहीं लूँगा लेकिन आप पहुँच जाएंगे जहां आपको पहुचना है वो कारो बारियों के साथ धन की बात करता है हमारे मुलक ने कैसा नमूना चुन लिया यारो वतन की बात करनी थी तो मन की बात करता है वतन की बात करनी थी तो मन की बात करता है चार मुस्रे और पढ़ता हूँ जितेन दवार साथ मेरी आँखों के सामने बैठें जितेन साथ आपको याद होगा कि आपके एलेक्शन में मैं आया था मैंने अपना दामन फैला करके मुम्रा वालों से कहा था कि मुम्रा वालों जितेन दवार तुम्हारे लिए जरूरी है आपने मेरी लाज रखी थी मेरी बात का भरम रखा था आज वो बातें साबित हो रही है विदेश से किसी को निकाल लाएंगे उसकी गवाही पर पूरे मुंब्रा को कटगरे में खड़ा कर देंगे इसलिए मैंने तुमसे कहा था कि जितें दोहार जरूरी हैं तुम्हारे लिए मैं चार मिस्रे पढ़ता हूँ, अगर सचे लगें तो मेरा साथ देना मुसल्मानों इस मुगालते में बिल्कुल मत रहना कि तुम्हारी लड़ाई सिर्फ मुसल्मान लड़ रहें या तुम्हारी लड़ाई सिर्फ भाई लोग लड़ रहें इंसाफ बचाने की आखरी उम्मीद ले करके रात के धाई बजे सुप्रीम कोट की चौखट पर जो लोग खड़े थे उसमें से एक भी मुसलमान नहीं था सारे के सारे हिंदू थे पहचानिये अपने इर्दगिर्दे से चेहरों को आप गुजरात गुजरात करते रहते हैं माईक पर लेकिन सच में गुजरात के मसले को अदालत तक ले जाने का काम जिसने किया था उस शक्सियत का नाम तीस्ता सी तलवाड है और वो मुसलमान नहीं है पहचानिये सेलूट करिये ऐसे चेहरों को सेलूट करिये शहीद हेमंत करकरे को जिन्होंने बताया कि दुनिया में देहशतगर्दी के दो चेहरे हुआ करते हैं सेलूट करिये अरुंधती रॉय को सेलूट करिये आपके लिए एवाड वापस करने वाले उन सेकड़ों लेखकों को, कवियों को, शायरों को सेलूट करिये जिते इंद वाड जैसे लोगों को जो आपके लिए मुसलसल लड़ रहे हैं मैं चार मिस्रे पढ़ता हूँ मैं जानता हूँ आप बहुत ठके हैं लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि आप इनसे मुहबद भी बहुत करते हैं इसलिए पढ़ता हूँ कि बड़ी दुश्वारियां हैं पर जिसे गाया जरूरी है चलक कर दर्द होठों तक चला आया जरूरी है चलक कर दर्द होठों तक चला आया जरूरी है सुनो एं मुम्ब्रवालों बात मेरी याद रखना तुम तुम्हारे शेहर पर इस शक्स का साया जरूरी है तुम्हारे शहर पर इस शाक्स का साया जरूरी है चलक कर दर्द होटों तक चलाया जरूरी है चार मिस्रे और पढ़ता हूं साब पठान कोट के शहीदों को सलाम करते वे चार मिस्रे पढ़ता हूं और बहुत जिम्मेदारी से हजारों लाखों की इस भीड में ये बात भी कह रहा हूं कि मैं टेर्रिजम की कड़े शब्दों में मजब मत करता हूं निंदा करता हूं क्योंकि इसलाम कभी इसकी इजाज़त नहीं देता हम जिसके मानने वाले हैं उन्होंने तो जब एक दिन कूडा नहीं फेंका बुडिया ने तो उसके घर जा करके पता किया कि आखिर बुडिया क्यों कूडा फेंकने नहीं आई हम उनके मानने वाले हैं हम किसी मासूम के कतल की इजाज़त नहीं दे सकते जिस तरह बिस्मिल्लाह कह करके शराब पीने से हराम शराब हलाल नहीं हो जाती उसी तरह लाहु अक्बर कह करके किसी मासून को गोली मारने से वो गतल जायज नहीं हो जाता मैं निंदा करता हूँ लेकिन चार मिस्रे पढ़ता हूँ वह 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 बहुत कुछ वह बातें याद करिये जितेंद भाई जब कहा जा रहा था कि एक के बदले दस सर लेकिन मेरे मिस्रे सुनियेगा क्या मैं सच बोल रहा हूं शहीदों का लहू बे आबरू करके चले आए बिन बुलाएं पहुंच जा रहे हैं साब नाश्ता जो है वो काबूल में हो रहा है लंच लाहौर में हो रहा है हिंदुस्तान तो सिर्फ खाली होने के लिए आते हैं फिर वापस किसी मुल्के ले निकल जाते हैं साब अजीब ब देख सके कि दुनिया का किस मुल्क कौन सा मुल्क बचकिया जहां घूमा जाए एक दिन सेकर्ट्री से कहा कि सेकर्टी बताओ अबform दुनिया के कौन से मुल्क का दोरा बचा है बाकी दोरे सब खत्मों चुके है यह हालत हो गई है साब तब मैं पढ़ता हूँ कि शहीदों का लहू बे आबरू करके चले आए पुराने जखम थे उन पर रफू करके चले आए हमें उमीद थी वह कुछ कटे सर लेके लोटेंगे याद है जब वहां उन्होंने लेंड किया था तब हिम्मत कर रहा हूं है हाँ मैं उम्मीद थी वो कुछ कटे सर लेके लोटेंगे मगर साहब गए तो पाउँ छू करके चले आए मगर साहब गए तो पाउँ छू करके चले आए बहुत शुक्रिया बहुत महब्बते एक बहुत छोटी सी दो ढ़ाई मिनिट की नजम पढ़ता हूँ उसके बाद अपना सफर खत्म करता हूँ आपने पूरी रात कुर्बान करी है नई नजम आपको सुनाता हूँ अच्छे दिन मेरी नजम सुनिये के जो कल तक कातिल थे वो कानून के अब रखवाले हैं थोड़ा साथ दीजेगा जो लोग रात के पहने तीन बज़े जा रहे हैं वो जो काम इस वक्त जाके करेंगे वो चार बज़े भी कर सकते हैं तो बहतर हो की रुक जाएं अगर तो अच्छा रहेगा मैं जानता हूँ कि आप बहुत देर हो चुकी है सबसे आखरी शायर के तौर पे मैं आपके सामने खड़ा हूँ लेकिन थोड़ा सा आप अफरा तफरी खत्म करेंगे तो मैं इंशालला अखलाक पर एक बहुत जिम्मेदारी भरी नई नजमा आपको सुनाने के मेरी खाहिश है लेकिन उसके लिए ये दो मिनिट की नजम सुने पढ़ता हूँ सुनेगा जो कल तक कातिल थे वो कानून के अब रखवाले हैं और लोगों और लोगों और लोगों को लगता है अच्छे दिन आने वाले हैं जो कल तक कातिल थे वो कानून के अब रखवाले हैं पहला बंद पढ़ता हूँ के अच्छे दिन तो नहीं मिले चहरा मायूस मिला है लफाजी करने वाला उंदा जासूस मिला है लफाजी करने वाला उंदा जासूस मिला है दाल की कीमत देखो दोसों के उस पार खड़ी है मुम्बई वालो अगला मिस्रा मेरे बहुत हिम्मत का मिस्रा है अगर सच्चा लगे तो मुहर लगा देना के दाल की कीमत देखो दोसों के उस पार खड़ी है जब से भारत की गदी को एक मनुहूस मिला है कितने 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 भोले लोग हैं जो अभी खुश फहमी पाले हैं बेचारों को लगता है अच्छे दिन आने वाले हैं जो कल तक कातिल थे वो कानून के अब रखवाले हैं आखरी बंद पड़ता हैं इस नाजम कासाब के अच्छे दिन क्या होते हैं ये अमबानी से पूछो या पारहमी फेल इस मृतीरानी से पूछो अच्छे दिन और बुरे दिनों का फर्क जान ना होतो जाओ बेचारे लाल कृष्ण जी अडवानी से पूछो सबने चुपी और रखी हैं सब की जुबा पर ताले हैं बेचारों को लगता हैं अच्छे दिन आने वाले हैं जो कल तक कातिल थे वो कानून के अब रख वाले हैं बहुत शुक्रिया बहुत महब्बत हैं तो बहुत मुबारक बाद बहुत शुक्रिया आधा मुशायरों को काम्याब बनाने वाले सभी हमारे मेंबर्स जो शमीम भाई शानु भाई सयद भाई कमर भाई सभी भाई मुस्ताफा भाई इनका सबका शुक्रिया पर करका हस करके आपका शुक्रिया जो आप इतनी तदाद में इतनी संख्या में यहां पे शांत बैठे रहे फिर से ये दोराते हुए ये कहते हुँ मैंजे गर्ब महसुस होता है फिर से एक बार इस साल की 24 तारिक को मिलेंगे इस साल की 24 तारिक को इसलिए नहीं मिले थे क्योंकि इदे मिलाद नभी का जश्म मनाया जा रहा था और इस 24 को हम फिर से एक बार मिलेंगे इमरान जी राहत जी और यतने भी शायरान यहां पे थे उनको लोई के फिर से एक बार आपके सामने आएंगे तब तक के लिए आपके दुआओं के साथ खुदा आफिस